आपने अगर सेंड बटन पे क्लिक किया है तो ईमेल को आप अनडू भी कर सकते हैं। तो आप Gmail को ऑफलाइन मोड में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास Gmail में बहुत सारे अनरीड ईमेल्स है और अभी आपको सबको रीड करना है एक एक करके, मतलब जो एग्जिस्टिंग ईमेल आईडी उसे आप थोड़ा सा कस्टमाइज भी कर सकते हैं, उसमें कुछ चीज़ें ऐड भी कर सकते हैं। कैसे, देखते हैं स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों आजकल हर कोई Gmail का ईमेल यूज़ करता है और ऐसे में आपको Gmail के ये 11 टिप्स और ट्रिक्स पता ज़रूर होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक कंप्यूटर स्टूडेंट है, कंप्यूटर ऑपरेटर है या कंप्यूटर टीचर है, आप जो कोई भी, आपको ये Gmail के टिप्स ज़रूर पता होना चाहिए। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। सीधी बात, नो बकवास। मैं सतीश, complete technology चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूँ। चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं खास, लेकिन एक मिनट रुकिए, चैनल पर नए मेहमान हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। फिलहाल तो शुरू करते हैं टिप्स नंबर वन से। टिप्स नंबर वन, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको एक ईमेल बार बार लिखना होता है आपके क्लाइंट्स के लिए, आपके ढेर सारे क्लाइंट की लिस्ट या ईमेल लिस्ट आपके पास है और उन्हें आपको एक ही ईमेल बार बार भेजना है, तो आपको बार बार कॉपी पेस्ट करना पड़ता है। तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं, आप टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं Gmail के अंदर और इन टेम्पलेट्स की मदद से आपका काम फास्ट कर सकते हैं। कैसे करना है स्क्रीन के ऊपर देखते हैं। तो ये Gmail के टेम्पलेट्स यूज़ करने के लिए एक सिनेरियो समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पे मुझे मेरे स्टूडेंट से बार बार ईमेल आते हैं कि how do I get my certificate, certificate कैसे डाउनलोड होगा लर्न मोर प्रो वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पे इसका सोल्यूशन ये है कि मुझे क्या करना पड़ता है, ये ईमेल मैं ओपन करूँगा, फिर मैं यहाँ पे रिप्लाई बटन पे क्लिक करके यहाँ पे Certificate डाउनलोड कैसे होगा उसकी इंफॉर्मेशन पूरी की पूरी यहाँ पे जहाँ पे भी मैंने टाइप करके रखी कॉपी पेस्ट करूँगा और सेंड बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे मुझे बार बार कॉपी पेस्ट एटलीस्ट करना पड़ेगा, अगर छोटा बड़ा मेल है तो मुझे टाइप भी करना पड़ेगा। तो ऐसे में मुझे बार बार टाइप करना या कॉपी पेस्ट करना नहीं है तो मैं Gmail का टेम्पलेट्स यूज़ करूँगा। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे जाएंगे, ये सेटिंग्स ऑप्शन जो दिखाई दे रहे हैं ना राइट कॉर्नर में, राइट टॉप राइट कॉर्नर में, यहाँ पे आ जाइए। सेटिंग पे क्लिक करके सी ऑल सेटिंग्स पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे और भी टैब मिलेंगे जिसमें आपको जाना होगा एडवांस के ऊपर। Look at here advance, right, यहाँ पे एडवांस के ऊपर आप क्लिक कीजिए। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे ढेर सारे और भी ऑप्शंस आएंगे जिसमें हमें इस पे ध्यान देना है टेम्पलेट्स के ऊपर। और टेम्पलेट्स को हम करेंगे यहाँ पे इनेबल, जो कि आपको दिखाई दे रहा है, मैं इनेबल कर चुका हूँ। और यहाँ पे नीचे आपको सेव चेंजेस करने पड़ेंगे, जो भी आप चेंजेस करते हो वो यहाँ से आप सेव करोगे। सेव चेंजेस बटन पे मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और दोबारा मैं अभी इनबॉक्स में जाता हूँ, जिसको भी मुझे रिप्लाई देना है, जैसे ये ईमेल को रिप्लाई देना था, मैं रिप्लाई में जाऊँगा। पहले पहले इसे मैं यहाँ पे ईमेल टाइप कर लूँगा पूरा का पूरा जो भी मुझे रिप्लाई देना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो डिलीट बटन दिख रहा है ना, डिलीट बटन रिसाइकल बिन का, उसी के बाजू में आपको तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, मोर ऑप्शंस, इसे हम एलिप्सिस कहते हैं, राइट। तो यहाँ पे जाइए मोर ऑप्शंस में और टेम्पलेट्स में जाकर यहाँ पे save draft as a template करके ऑप्शन आपको मिल रहा है। यहाँ पे आप क्लिक करके सेव न्यू टेम्पलेट पे क्लिक कीजिए।
एंड इसको क्या नाम देना है वो आपके ऊपर है। तो ये मैं रखना चाहता हूँ how do I get certificate नाम का रिप्लाई है, या फिर आर करके रखेंगे या फिर इस तरह से। तो आप जो भी रखना चाहते हैं इसका नाम आप दे सकते हैं। सेव कर दिया मैंने। ओके, अब इस मेल को मैं सेंड कर दूंगा। वैसे तो इसको सेंड कर देना है मुझे, रिप्लाई कर दिया मैंने। अब जैसे ही दूसरे ईमेल पे मैं जाता हूँ, उसे ओपन करता हूँ और रिप्लाई बटन पे जाता हूँ, तो यहाँ पे मुझे फिर से दोबारा पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे मैं जाऊँगा, टेम्पलेट्स मुझे directly how do I get certificate नाम का टेम्पलेट मिलेगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा, ये देखिए ये यहाँ पे पूरा लोड होगा। यहाँ से मैं सेंड बटन पे क्लिक कर सकता हूँ। बार बार मुझे कॉपी और पेस्ट करना ज़रूरी नहीं है। या फिर मैं इस टेम्पलेट को डिलीट करना चाहता हूँ या कुछ नया सेव करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो इस तरह से आप टेम्पलेट ऐड कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं और टेम्पलेट का यूज़ क्या होता है आपको अभी समझा होगा।
टिप्स नंबर टू, ये भी इंटरेस्टिंग टिप्स है। इसमें मैं आपको बताऊं कि अगर आपको कल सुबह ऑफिस में लेट आना है और आपको लगता है कि यार सुबह नौ बजे एक क्लाइंट को मेल जाना चाहिए, तो आप इसे स्केड्यूल करके रख सकते हैं Gmail के स्केड्यूल फीचर से। जी हाँ, Gmail में कोई भी ईमेल आप स्केड्यूल करके रख सकते हैं। जो टाइम पे आपने स्केड्यूल किया उस टाइम पे वो ईमेल उस पर्टिकुलर क्लाइंट की ईमेल पे सेंड हो जाएगा ऑटोमेटिकली, आपने अगर स्केड्यूल करके रखा है तो। ये स्केड्यूल ऑप्शन आपको तभी भी यूज़ हो सकता है जब आपका क्लाइंट सपोज दूसरे देश में यानी कि अमेरिका में, तो अमेरिका में आपको उनके मॉर्निंग में ईमेल भेजना है, तो आप यहाँ से आज शाम को स्केड्यूल करके रखोगे, उनका जो मॉर्निंग जब होगा तो उनको ईमेल ऑटोमेटिकली हिट होगा अगर आपने वो टाइम प्रॉपरली स्केड्यूल करके रखा है तो। ये स्केड्यूल कैसे यूज़ करना है प्रैक्टिकली ज़रा स्क्रीन के ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ।
तो मुझे भेजना है एक स्पेसिफिक ईमेल स्पेसिफिक डेट और टाइम पे, तो मैंने यहाँ पे कंपोज बटन पे ऑलरेडी क्लिक किया है। कंपोज बटन पे क्लिक करके मैंने एक ईमेल भी लिख दिया, ईमेल एड्रेस, सब्जेक्ट और कुछ यहाँ पे ईमेल के अंदर कंटेंट डाल दिए। अब मैं यहाँ पे सेंड बटन पे नहीं क्लिक करूँगा क्योंकि मुझे ये भेजना है कल सुबह सात बजे या फिर एक स्पेसिफिक डेट और टाइम पे भेजना है। तो मैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन एरो जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्लिक करूँगा दोस्तों, और यहाँ पे स्केड्यूल सेंड नाम का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे कुछ प्री डिफाइंड टाइम वो दे देगा। भाई मैंने लास्ट कभी स्केड्यूल किया था वो भी दिखाई दे रहा है, this morning, this afternoon, Monday morning, कब आपको करना है, right. So pick date and time में जाकर आप खुद कस्टमाइज डेट और टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे सात तारीख को सात चार ए एम को भेजना है या फिर कुछ और अलग टाइमिंग में भेजना है, तो यहाँ पे मैं टाइम भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, टाइप कर सकता हूँ बेसिकली। तो यहाँ पे अलग अलग डेट दी है और आप स्केड्यूल सेंड बटन पे क्लिक करते ही ये यहाँ पे स्केड्यूल हो जाएगा। ये देखिए व्यू मैसेज बटन आ रहा है, यहाँ पे व्यू मैसेज बटन पे क्लिक करके मैं आपको दिखा दूँ। ये देखिए राइट, कभी का ये स्केड्यूल हो चुका है ये बता रहा है, और इसे आपको कैंसिल कर देना है तो यहाँ पे कैंसिल सेंड बटन है, यहाँ से आप कैंसिल भी कर सकते हैं। इस तरह से ईमेल आप स्केड्यूल कर सकते हैं दोस्तों।
दोस्तों आपको एक इंपॉर्टेंट ईमेल भेजना है और आपने ईमेल प्रॉपर लिखा है, आपने चेक भी किया कि प्रॉपर है, सब कुछ प्रॉपर है, और आपने सेंड बटन पे क्लिक किया और तभी आपको पता चला कि यार नहीं नहीं एक स्पेलिंग मिस्टेक हो गई या कुछ तो गलत है उसमें या कुछ ऐड करना रह गया है।
तो अभी आप सोच रहे हो यार मैंने तो ईमेल सेंड कर दिया, सो मैं आपको कहूँगा डोंट वरी, आपने अगर सेंड बटन पे क्लिक किया है तो ईमेल को आप अंडू भी कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पे भी अंडू पांडू होता है, अंडू पांडू नहीं, सॉरी अंडू रीडू, <laughs> यहाँ पे भी आप अंडू कर सकते हैं, जो भी भेजी गई चीज़ें उसे आप अंडू कर सकते हैं और वापस अपने इनबॉक्स में उसे ले सकते हैं, मतलब वापस उस ईमेल को ले सकते हैं। कैसे लेना है अगर आप नहीं जानते तो प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाता हूँ ना अंडू ईमेल कैसे करते हैं, Gmail का ये बेस्ट फीचर।
अभी आपने एक ईमेल लिखा, प्रॉपर लिखा, आपको ऐसा लगता है कि आपने प्रॉपर लिखा और आपने यहाँ पे सेंड बटन पे क्लिक कर दिया। जैसे सेंड बटन पे क्लिक किया आपको याद आया कि यार सब्जेक्ट में यन तो रह गया इंस्ट्रक्शन में, राइट। तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट बॉटम कॉर्नर में आपको एक अंडू बटन आ रहा है, अंडू बटन यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। जैसे आप अंडू बटन पे क्लिक करोगे ये मेल उसके इनबॉक्स में नहीं जाएगा, राइट, आपके इनबॉक्स में दोबारा वापस आ जाएगा। अंडू बटन यहाँ पे भी अंडू दिया गया है। बेसिकली यहाँ पे मेरा यन रह गया था, मैं इसे करेक्ट करूँगा और फिर यहाँ पे सेंड बटन पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं सेंड बटन पे जब कभी भी क्लिक करूँगा तो यहाँ पे लेफ्ट बॉटम कॉर्नर में आपको एक अंडू बटन मिलेगा दोस्तों। तो इससे आप ईमेल अंडू कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ये बटन, ये जो ऑप्शन है बेसिकली अंडू का, ये मेरे पास ज़्यादा सेकंड्स रुक रहा है, आपके पास पाँच सेकेंड ही रुकेगा क्योंकि ये डिफ़ॉल्ट पाँच सेकेंड ही रहता है। Gmail आपको पाँच सेकेंड ही अलाउ करता है। अभी देखिए अभी तक है मेरे पास ये, तो यहाँ पे मैं अंडू करूँगा तो ये दोबारा यहाँ पे आ जाएगा। तो ये मैंने ज़्यादा टाइम कैसे किया ये भी बता देता हूँ। सेटिंग में आपको जाना है, ऊपर दिखाई दे रहा है सेटिंग, ये मैं क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए सेटिंग्स में जाना है, सब हम अलग अलग सेटिंग्स सीख रहे हैं। सी ऑल सेटिंग्स में जाएंगे और सी ऑल सेटिंग्स में जाकर यहाँ पे आप देख सकते हैं अंडू सेंड करके एक ऑप्शन आपको डायरेक्टली सामने मिल जाएगा। ये देखिए फोकस कर दो, अंडू सेंड मैंने इसे रखा है थर्टी सेकेंड्स, आप इसे पाँच सेकेंड्स डिफ़ॉल्ट भी रख सकते हैं। ये डिफ़ॉल्ट पाँच सेकेंड ही रहता है, तो आप यहाँ पे चाहिए तो बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। मैक्स आपको थर्टी दिया है, मिनिमम आपको फाइव दिया है। तो जैसा भी आप रखना चाहते हैं अंडू सेंड यहाँ पे रखिए और फिर यहाँ पे नीचे आकर सेव बटन पे क्लिक करना ना भूलिए, सेव चेंजेस। जैसे आप इसे सेव करोगे ये चेंजेस इफेक्ट में आएगा और इसका क्या यूज़ है मैंने आपको बता दिया।
टिप्स नंबर फोर में मैं आपको बताऊं कि Gmail पे आपका ज़्यादा काम है तो आपको Gmail का डार्क थीम ऑन करना चाहिए, जिससे आप Gmail पे अगर घंटों भी काम कर रहे हो तो आपके आंखों पे इफेक्ट नहीं आएगा ज़्यादा। तो डार्क थीम कैसे एक्टिवेट करना है चलिए प्रैक्टिकली देखते हैं।
तो आपका Gmail पे बहुत काम होता है, तो आप डार्क थीम कैसे अप्लाई करेंगे, यहाँ पे देखिए सेटिंग में दोबारा आपको ये सेटिंग में आना है। सेटिंग में क्लिक करके यहाँ पे सी ऑल सेटिंग्स करके ऑप्शन मिलेगा। सी ऑल सेटिंग्स में आप क्लिक करोगे तो आपको थीम्स करके लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा। ये देखिए थीम्स, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, सेट थीम पे आपको क्लिक करना होगा, राइट। सारे ऑप्शन सामने सामने आपको मिल जाते हैं और जैसे इस पर क्लिक करोगे नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको डार्क थीम करके ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखिए ये डिफ़ॉल्ट थीम है आपका लेफ्ट साइड में और ये डार्क थीम पे आप क्लिक करोगे ये डार्क थीम यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। आप चाहिए तो रखिए, नहीं चाहिए तो आप इसे दोबारा डिफ़ॉल्ट थीम पे क्लिक करके सेव कर सकते हैं। तो इस तरह से डार्क थीम यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं।
टिप्स नंबर फाइव में मैं आपको बताऊं कि आपके एरिया में इंटरनेट का प्रॉब्लम है, इंटरनेट कभी भी डाउन हो जाता है, तो ऐसे में आपको पुराने ईमेल्स अगर रीड करने हैं तो आप Gmail को ऑफलाइन मोड में भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी हाँ, जो पुरानी ईमेल है आप उसे ऑफलाइन में भी देख सकते हैं। कैसे देखना है Gmail के अंदर देखते हैं स्क्रीन के ऊपर।
तो भाई अभी आपके पास इंटरनेट नहीं हो सकता है, कभी-कभी आपको लगता है, तो भी आपके पास जो ईमेल ऑलरेडी आ चुके हैं उनको आप एक्सेस कर पाए। जो नए हैं वो तो नहीं आएंगे, आपको इंटरनेट कनेक्ट होगा तभी आएंगे, राइट। लेकिन जो अभी ईमेल आपके पास है पड़े हुए, ये सारे के सारे आप एक्सेस कर पाएंगे। उसके लिए करना क्या है, आपको यहाँ पे सेटिंग्स में दोबारा चले जाना है। सेटिंग्स में आना है, यहाँ पे सी ऑल सेटिंग्स ऑप्शंस आपको मिल जाता है, यहाँ पे क्लिक कीजिए। सी ऑल सेटिंग्स के अंदर ऑफलाइन करके एक ऑप्शन मिलेगा थीम्स के बाजू में, ये देखिए यहाँ पे ऑफलाइन बटन पे मैं क्लिक करूंगा, इनेबल ऑफलाइन ईमेल करके ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, राइट। इस पे आपको चेक करना होगा, ये चेक कीजिए। चेक करते ही वो बताएगा कि भाई कितनी साइज़ वो ऑक्यूपाई करने वाला है आपकी कंप्यूटर के अंदर, ये दिखाई दे रहा है। साथ ही में वो बताएगा कि कितने दिन के मेल आपको रखने हैं स्टोर, लास्ट थर्टी डेज के रखने हैं, लास्ट नाइन्टी डेज के, लास्ट सेवन डेज के, यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं, right. According to your requirement आप यहाँ पे चूज़ कीजिए। साथ में आप अटैचमेंट भी चाहते हैं क्या, मतलब उस ईमेल में अगर किसी ने फाइल भेजी है तो वो भी साथ में डाउनलोड होगी क्या, चाहते हो तो ये चेक कीजिए, नहीं चाहते तो अनचेक कीजिए, राइट, इस तरह से। और यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग ऑप्शन दिया है कि भाई अगर आप इस कंप्यूटर से Gmail से लॉग आउट करते हैं तो आपका वो डेटा ऑफलाइन कंप्यूटर में रखना है या नहीं रखना है। Keep offline data on my computer, remove offline data. जब आप लॉग आउट करोगे तो ये डेटा भी रिमूव करेगा, ये सिक्योरिटी पर्पज की वजह से रखा गया है। तो ये आप जैसे ही सब कुछ सेटिंग करोगे, सेव बटन पे क्लिक करते ही ये सेव हो जाएगा सेटिंग। लेकिन आपको ईमेल एक्सेस करना रहेगा नेक्स्ट टाइम, इंटरनेट नहीं है तो आपको बस ये एड्रेस टाइप करना रहेगा। ऊपर देखिए mail dot google dot com, ये टाइप करके आप इंटरनेट बंद रहेगा तो भी आप आपकी Gmail को एक्सेस कर सकते हैं। ये सेटिंग अगर आपने ON किया है तो ये सेटिंग ON करना मत भूलिएगा पहले दोस्तों।
मैं हमेशा कहता हूँ कि कंप्यूटर पे स्मार्ट वर्क करना है तो कीबोर्ड का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करो। तो आप Gmail में भी कीबोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं और कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ यूज़ कर सकते हैं। और कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ Gmail में कैसे इनेबल करना है इसे मैं प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, लेकिन एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं बताऊंगा कि रिसेंटली मैंने कीबोर्ड के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बनाया था जहाँ पे कीबोर्ड की A to Z shortcut keys मैंने एक्सप्लेन की थी। एक सौ चार कीज़ का क्या यूज़ होता है प्रैक्टिकली हर एक की को मैंने दबा दबा के बताया था। तो उसका वीडियो ऊपर आई बटन पे आपको मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दी है आपके लिए कि कीबोर्ड की सारी कीज़ हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। फिलहाल तो हम Gmail के अंदर कीबोर्ड शॉर्टकट्स कैसे इनेबल करेंगे ये प्रैक्टिकली स्क्रीन पे देखते हैं।
तो Gmail में फास्ट काम करना है तो भाई शॉर्टकट कीज तो Gmail की आपको पता होनी चाहिए, लेकिन इतनी सारी शॉर्टकट कीज आपको कैसे पता होगी? पता होगी शिफ्ट और क्वेश्चन मार्क बटन दबा के। आप कीबोर्ड पे शिफ्ट और क्वेश्चन मार्क दबा दीजिए, यहाँ पे वो दिखाएगा कि भाई किसके लिए क्या शॉर्टकट की है, अंडू के लिए क्या है, रीडू के लिए क्या है, प्रीवियस फॉन्ट के लिए क्या है, नेक्स्ट फॉन्ट के लिए क्या है। बहुत सारी शॉर्टकट कीज यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है और ये सारी शॉर्टकट कीज यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इनेबल रहती है।
उसके अलावा और एडवांस शॉर्टकट कीज़ अगर आपको चाहिए तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है नीचे एक इनेबल बटन, जिस पे आप इनेबल करते ही ये वाली शॉर्टकट कीज़ नीचे जो दिखाई दे रही है ये भी इनेबल हो जाएगी, जिससे आपको आपका ईमेल आप कीबोर्ड पे एक्सेस कर सकते हैं, आपका Gmail पूरा का पूरा कीबोर्ड पे एक्सेस मिलेगा दोस्तों। शिफ्ट क्वेश्चन मार्क भूलिएगा नहीं, कीबोर्ड से एक्सेस करने के लिए पहले ये शॉर्टकट कीज़ तो आपको देखनी पड़ेगी ना।
टिप्स नंबर सेवन में मैं आपको बताऊं कि अगर आपके पास Gmail में बहुत सारे अनरीड ईमेल्स है और अभी आपको सबको रीड करना है एक एक करके, तो एक एक ओपन करोगे फिर बैक करोगे टाइम जाएगा, तो आप रीडिंग पेन ओपन कर लो। कैसे करना है देखते हैं स्क्रीन के ऊपर।
तो दोस्तों अगर मुझे फास्ट ईमेल पढ़ने हैं, जैसे मैं ये ईमेल पढ़ना चाहता हूँ, जो भी ईमेल मैं ओपन करता हूँ तो ये ओपन करने के बाद ये पढ़ लिया मैंने, तो मुझे यहाँ पे बैक बटन पे क्लिक करना पड़ रहा है नेक्स्ट ईमेल पढ़ने के लिए। तो ऐसे एक एक करके मुझे बैक बटन पे दोबारा क्लिक करना पड़ेगा। इससे अच्छा अगर मैं रीडिंग पेन ऑन कर लूँ तो रीडिंग पेन यहाँ पे राइट साइड में आ जाता है, जो कि मेरे केस में अभी यहाँ पे इनेबल नहीं है, तो आपके केस में भी नहीं है सपोज, तो आप जाएंगे सेटिंग्स के अंदर। देखिए ध्यान से, फिर से एक और सेटिंग हम सीख रहे हैं, सेटिंग्स में जाना है, सी ऑल सेटिंग्स में दोबारा वहाँ पे ही जाना है जहाँ पे हम जाते हैं, और इनबॉक्स में क्लिक करना है। इस बार इनबॉक्स में जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है आपको इनेबल रीडिंग पेन। ये ऑप्शंस को आप चेक कीजिए। ये आपको पूछेगा कि भाई आपको राइट ऑफ इनबॉक्स रखना है, बिलो इनबॉक्स रखना है, रीडिंग पेन डायरेक्टली डिफॉल्ट ही ऑन हो जाएगा, लेकिन मैं नो स्प्लिट रख देता हूँ और सेव चेंजेस बटन पे क्लिक कर देता हूँ। अब मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि यहाँ पे मुझे रीडिंग पेन का ऑप्शन चाहिए था। अब देखिए रीडिंग पेन का ऑप्शन आ चुका है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो एक रीडिंग पेन राइट साइड में आ चुका है। अब जो भी ईमेल मुझे पढ़ना है मैं ऐसे क्विकली उस ईमेल के अंदर के कंटेंट देख सकता हूँ, एक झलक मार सकता हूँ, राइट। इस तरह से मैं क्लिक करके इन ईमेल्स को यहाँ पे चेक कर सकता हूँ रीडिंग पेन की मदद से। रीडिंग पेन आप यहाँ पे क्लिक करके ऑन ऑफ कर सकते हैं दोस्तों।
टिप्स नंबर एट में मैं आपको बताऊं कि आपके ईमेल को आपको कस्टमाइज करना है, थोड़ा सा यूजर फ्रेंडली बनाना है। ईमेल आईडी आप बना सकते हैं Gmail के अंदर, यूजर फ्रेंडली ईमेल आईडी, मतलब जो एग्जिस्टिंग ईमेल आईडी उसे आप थोड़ा सा कस्टमाइज भी कर सकते हैं, उसमें कुछ चीज़ें ऐड भी कर सकते हैं। कैसे, देखते हैं स्क्रीन के ऊपर।
तो Gmail में हम ईमेल भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। किस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी दिखाई दे रहा है लर्न मोर 7020, और मैं क्या करना चाहता हूँ, ये पढ़ने के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है, तो मैं लर्न के आगे डॉट ऐड कर रहा हूँ, मोर के आगे भी डॉट ऐड कर रहा हूँ। तो इससे क्या होगा, इससे ये ईमेल आईडी पढ़ने के लिए ईजी होगा और ये वैलिड ईमेल आईडी रहेगा, क्योंकि Gmail यहाँ पे ये डॉट स्किप कर देता है। ये ईमेल आईडी वही है लर्न मोर 7020, बस मैंने यहाँ पे पढ़ने के लिए आसान हो इसलिए मैंने क्या किया, इसमें डॉट ऐड कर दिया है। या फिर इसी ईमेल आईडी में कुछ आप इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसे ये डॉट मैं हटा देता हूँ
और यहाँ पे मैं प्लस ऐड करके, जैसे ये मेरा ईमेल है तो मैं मेरा नाम भी आगे ऐड करना चाहता हूँ तो मैं इस तरह से मेरा नाम भी आगे ऐड कर सकता हूँ, राइट। तो प्लस के बाद के जो भी कैरेक्टर्स आप ऐड कर रहे हो यहाँ पे, तो ये कैरेक्टर्स यहाँ पे इग्नोर हो रहे हैं। याद रखिए प्लस के बाद के कैरेक्टर्स, प्लस और प्लस के बाद के कैरेक्टर सारे इग्नोर हो जाते हैं। ये ईमेल आईडी वही है लर्न मोर 7020, लेकिन प्लस के बाद आपने लिखे हुए कैरेक्टर इग्नोर हो जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं क्या करता हूँ, इन ईमेल के ऊपर एक ईमेल सेंड करके देखता हूँ। यही ईमेल है बेसिकली ये, और कॉपी पेस्ट कर देता हूँ मैं इसे, और यहाँ पे मैं हेलो सब्जेक्ट लिख देता हूँ। देखते हैं ये ईमेल आ रहे कि नहीं आ रहे। सेंड बटन पे मैं क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही यहाँ पे मैं इनबॉक्स में आके देखूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो ईमेल आ चुका है और मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे ईमेल देख सकते हैं, दोनों के दोनों ईमेल, वही एक ही ईमेल मैंने डाला था दोनों को भी। तो यहाँ पे वो चेक कर सकते हैं, ये ईमेल यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको और ईमेल भी आ रहा है, मतलब वो वैलिड ईमेल आईडी यहाँ पे कंसिडर किया जा रहा है Gmail की तरफ से। आप डॉट ऐड करोगे तो भी। तो इस तरह से ईमेल आईडी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये फिल्टर के लिए भी ईजी होगा, अगर मुझे कोर्स पे से रिलेटेड ईमेल फिल्टर करने तो मैं फिल्टर भी लगा सकता हूँ, राइट। यहाँ पे फिल्टर लगा के उस पर्टिकुलर प्लस के बाद का जो नाम ऐड किया है उससे भी फिल्टर किया जा सकता है। तो ये इसका बेनिफिट होता है बेसिकली, अगर आप कस्टमाइज ईमेल करना चाहते हो तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
Gmail के इनबॉक्स में जितने भी ईमेल आते हैं हम उन्हें क्या करते हैं, स्टार करके आईएमपी करके रिकॉर्ड करके रखते हैं। लेकिन इन स्टार को भी अलग अलग कलर में आप वहाँ पे हाईलाइट कर सकते हैं। क्या आपको पता है? नहीं पता है तो मल्टीपल स्टार कैसे हाईलाइट करना है मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ।
तो अभी हम स्टार से मैसेजेस ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। यूजुअली हम क्या करते हैं, यहाँ पे क्लिक करके सिंगल यही एक ही स्टार देते हैं और दोबारा क्लिक करेंगे तो ये अनचेक हो जाता है, राइट। ये देखिए क्लिक किया, चेक अनचेक, ये होता है स्टार यहाँ पे, राइट। स्टार आ जाता है यहाँ पे, बट मुझे क्या करना है, मल्टीपल स्टार चाहिए। तो मैं यहाँ पे सेटिंग्स में जाऊँगा, ऊपर देखिए यहाँ पे सेटिंग्स ऑप्शन दिखाई दे रहा है, फिर से सेटिंग में जाएंगे, सी ऑल सेटिंग्स में जाएंगे और इसके अंदर नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये ऑप्शन स्टार्स का। ये देखिए स्टार में आपको कितने स्टार चाहिए, आप एक एक स्टार को क्लिक करके ऐसा ड्रॉप करके ऊपर रख सकते हैं, या फिर 4 स्टार डायरेक्ट क्लिक करोगे तो ये डिफ़ॉल्ट आएगा, ऑल स्टार करेंगे तो पूरे के पूरे स्टार आ जाएंगे। जितने चार स्टार आप रखना चाहते हैं इतने यहाँ पे आप रख सकते हैं। ये देखिए ये स्टार आ चुका है। अब मैंने इसे क्या कर दिया है, सेव कर दिया, सेव चेंजेस। अब मैं इनबॉक्स में दोबारा जाऊंगा और इनबॉक्स में यहाँ पे पहले क्लिक करूंगा, फिर से क्लिक करूंगा, फिर से क्लिक करूंगा, फिर से क्लिक करूंगा। ये देखिए पहले क्लिक करूंगा तो ये डिफ़ॉल्ट स्टार आ रहा है, फिर एक बार क्लिक करके और एक बार क्लिक करूंगा ये ब्लू आएगा, फिर और एक बार क्लिक करेंगे तो आगे ये ग्रीन टिक वाला आ जाएगा। इस तरह से आप अलग अलग स्टार को यहाँ पे लगा सकते हैं, अलग अलग मार्क यहाँ पे लगा सकते हैं। और ये सारी की सारी चीज़ें आपको जब स्टार पे आप क्लिक करोगे सारे ईमेल यहाँ पे दिखाई देंगे एक साथ। दिखाई दे रहा है, जितने आपने ईमेल को स्टार किया है वो ईमेल यहाँ पे आपको दिखाई देंगे, राइट। इंटरेस्टिंग है, ये भी चेक कीजिएगा ज़रूर।
भाई एक प्रोफेशनल ईमेल लिखना है तो आपको ईमेल में सिग्नेचर ऐड करना आना चाहिए और सिग्नेचर आप मल्टीपल भी ऐड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये Gmail का इंटरेस्टिंग फीचर्स है, ज़रूर देख लेना, प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ मैं अभी।
तो आपको प्रोफेशनल ईमेल लिखना है तो भाई सिग्नेचर तो ऐड करना होगा और मल्टीपल सिग्नेचर वगैरह कैसे ऐड करते हैं आइए देखते हैं। यहाँ पे आपको सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद सी ऑल सेटिंग्स में क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे नीचे जनरल में ही याद रखिए, जनरल में नीचे स्क्रॉल कर लेना है और आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएगा सिग्नेचर का, ये देखिए। और क्रिएट न्यू आ रहा है क्योंकि हम पहली बार इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे, सिग्नेचर का एक नाम दे देंगे, आपको जो भी नाम देना है। जैसे मैं यहाँ पे नाम देना चाहूँगा learn more pro. Okay, so create button पे क्लिक कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर डिटेल्स ऐड करनी है। भाई सपोज आप ऐड कर रहे हो, जैसे मेरा ही सिग्नेचर मैं बना रहा हूँ, तो अपना नाम ऐड कीजिए, कंपनी का नाम ऐड कीजिए, आपका डेजिग्नेशन भी ऐड कीजिए, यहाँ पे डेजिग्नेशन ऐड कर सकते हैं, आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऐड कीजिए, मोबाइल नंबर वगैरह वगैरह। और आप यहाँ पे लोगो भी ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए इंसर्ट इमेज करके ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके इंसर्ट इमेज पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपके पास वो पूछ रहा है कि भाई आपके इस फोल्डर में ही है या फिर अपलोड, राइट, मतलब आपके पास ड्राइव में ही इमेजेस है या फिर अपलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे फिलहाल कोर्स पे का लोगो ऐड कर रहा हूँ तो यहाँ पे वो लोगो आ चुका है and you can manage the size also. यहाँ पे देखिए लार्ज मीडियम स्मॉल साइज में यहाँ पे रख देता हूँ इसका। तो यहाँ पे आप लोगो भी ऐड कर सकते हैं, इसको चाहिए तो आप बोल्ड करके रख सकते हैं थोड़ा सा, है ना। इसमें अलग अलग फॉर्मेटिंग्स आप एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे अलाइन भी एडजस्ट कर सकते हैं, सेंटर में चाहिए, लेफ्ट में चाहिए, राइट में चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पे है दी गई है। आप फॉन्ट भी बदलना चाहते हैं तो फॉन्ट भी बदल सकते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे करके फाइनली ये सिग्नेचर अगर आप बना देते हो तो यहाँ पे नीचे आप सेव बटन पे क्लिक कीजिए। एक सिग्नेचर आपने बना दिया, आपको लगता है कि एक और सिग्नेचर आपको ऐड करना है तो आप दोबारा सेम सेटिंग्स में ही जाना है आपको, बराबर। वहाँ पे आपको पहली सिग्नेचर मिलेगी जनरल के अंदर ही, नीचे आप स्क्रॉल करोगे और एक सिग्नेचर क्रिएट करने के लिए ऑप्शन मिल रहा है, क्रिएट न्यू पे क्लिक कीजिए। दोबारा सिग्नेचर आप किसका बना रहे हो, अभी मैं इस बार बना रहा हूँ कोर्स पे के लिए सिग्नेचर, ये अपना नया ब्रांड है, जल्दी लॉन्च हो रहा है, कोर्स पे। तो यहाँ पे मैंने इसके लिए सिग्नेचर बनाना चाहा है तो इसमें मैं नाम देता हूँ, सपोज मैंने नाम दिया हमारे मैनेजर साहब का भूषण बेरे। ओके, सो भूषण बेरे यहाँ पे नाम दे दिया, then course pay dot com वगैरह वेबसाइट का एड्रेस वगैरह और मैनेजर वगैरह आप लिख सकते हैं यहाँ पे। इस तरह से मैंने इसे लिख दिया, राइट। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, अगेन फॉर्मेटिंग वगैरह करनी है तो I can select this and यहाँ पे बोल्ड करो, इसमें भी इमेज वगैरह ऐड कर सकते हैं आप और इसे भी आप सेव कर सकते हैं। अभी सिग्नेचर का यूज़ कैसे करेंगे हम, तो यहाँ पे मैं जब कंपोज बटन पे क्लिक करूँगा तो नीचे यहाँ पे दिखाई देगा सिग्नेचर का option, insert signature, right. Insert signature पे क्लिक करके आप यहाँ पे नो सिग्नेचर दिखाई दे रहा है, कोर्स पे का रखना चाहते हैं, लर्न मोर, प्रो का रखना चाहते हैं, आप जिसका भी सिग्नेचर रखना चाहते हैं आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, देखिए वो सिग्नेचर यहाँ पे प्रॉपरली ऐड हो रहा है। यहाँ से भी आप मैनेज सिग्नेचर में जा सकते हैं डायरेक्टली, और मैनेज सिग्नेचर में जाकर नीचे देखिए मैनेज सिग्नेचर पे जाकर यहाँ पे सिलेक्ट करके जो भी सिग्नेचर आप यहाँ पे एडिट करना चाहते हैं आप एडिट कर सकते हैं, डिलीट करना चाहते हैं डिलीट कर सकते हैं। और साथ ही में यहाँ पे आपको ये सिग्नेचर नए ईमेल के लिए डिफ़ॉल्ट सेट करना है तो कौन सा सेट करना है, जैसे ये नए ईमेल के लिए सेट करना है, मतलब कोई नया यूज़र है तो उसको ये सिग्नेचर चला जाए, और जो पुराना यूज़र है उसके लिए ये सिग्नेचर रहे, राइट। पुराना यूज़र मतलब जो पूरा हमारे पास पहले से उसका मेल आया है तो उसको ऑटोमेटिकली रिप्लाई में ये वाला सिग्नेचर चला जाए, ये वाला सिग्नेचर नए यूज़र के लिए जाए, तो ये आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो उसके बाद ये सेट करने के बाद आपको ये सेव ज़रूर करना पड़ेगा। सेव चेंजेस करने के बाद जब मैं कंपोज पे क्लिक करूँगा, इस बार देखिए ये सिग्नेचर बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा क्योंकि मैंने नए ईमेल के लिए यहाँ पे सेट किया है। और जब मैं किसी भी ईमेल के रिप्लाई पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो रिप्लाई के अंदर सिग्नेचर आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके देखिए ये भूषण का आ रहा है, राइट, मतलब ये कोर्स पे वाला सिग्नेचर आ रहा है। यहाँ पे स्पेलिंग मैंने गलत लिख दी है, यहाँ पे ई रह गया, ओके, बट यहाँ पे ऐड करके मतलब नहीं, वो सिग्नेचर में जाकर एडिट करना पड़ेगा आपको। तो बेसिकली आपको करना क्या है समझ में आया होगा कि सिग्नेचर आप मल्टीपल कैसे अप्लाई कर सकते हैं, उन्हें पर्टिकुलर कैसे सेट कर सकते हैं, कैसे हम सिग्नेचर में इमेजेस वगैरह ऐड कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। थोड़ा सा प्रो लेवल पे सिग्नेचर यूज़ करना अभी आप समझ गए होंगे दोस्तों। ये थी टिप्स नंबर टेन। अब बढ़ेंगे आखिरी टिप्स के ऊपर, टिप्स नंबर ग्यारह की तरफ। लेकिन सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताना चाहूँगा। अगर आपको अब तक का वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। अगर आप मेरे चैनल की केयर करते हो तो आप ज़रूर शेयर कीजिए। फिलहाल तो मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल पसंद है, मेरा टीचिंग एनर्जी पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आता है, तो एक बार मेरे कोर्सेज ज़रूर चेक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने कोर्सेज की लिंक दे दी है, जहाँ पे आप घर बैठे बैठे ISO certificate computer courses सीख सकते हैं और मास्टर बन सकते हैं। डेफिनेटली बनोगे घर बैठे बैठे कम फीस में आईएसओ सर्टिफाइड कोर्सेज। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, जो कि टिप्स नंबर ग्यारह, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप वैकेशन पे जाते हो और आपको लगता है कि भाई मैं वैकेशन पे जाने के बाद जितने भी ईमेल आते हैं उन्हें एक ऑटोमेटिक रिप्लाई जाए, तो ऑटो रिस्पॉन्डर ये Gmail का फीचर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि जो जो मेल आ रहे हैं उनको आप रिस्पॉन्ड करोगे कि भाई मैं छुट्टी पे हूँ, मैं मंडे को आके रिप्लाई दूंगा, ये है वो है वो है। ऑटो रिस्पॉन्डर कैसे करना है प्रैक्टिकली देखते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो भाई आप गए हो छुट्टी पे और आपको करना है यहाँ पे अभी आपके ईमेल पे ऑटो रिप्लाई, मतलब वैकेशन रिस्पॉन्डर छुट्टी पे जाने के बाद। तो सेटिंग्स में जाओ और सी ऑल सेटिंग्स में जाओ, वही जनरल में आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको एक ऑप्शन मिलेगा वैकेशन रिस्पॉन्डर। यहाँ पे नीचे देखिए वैकेशन रिस्पॉन्डर आ चुका है। मैं इसे जूम करता हूँ, दिखाता हूँ। वैकेशन रिस्पॉन्डर में आप जैसे यहाँ पे ऑन बटन पे क्लिक करोगे तो पूछ रहा है कि भाई कब से जा रहे हो छुट्टी पे, डाल दो। मैं नौ तारीख से जा रहा हूँ, फर्स्ट डे नौ तारीख। लास्ट डे अगर आप नहीं मेंशन करना चाहते हो तो आपको मैन्युअली वैकेशन रिस्पॉन्डर बंद करना पड़ेगा जब आप वापस आओगे Gmail पे लॉगिन करोगे तो। और लास्ट डे भी आपका फिक्स है तो आप यहाँ पे लास्ट डे भी डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पे सब्जेक्ट डाल सकते हैं कि भाई आप छुट्टी पे I am on vacation, I am on vacation, subject डाल दीजिए और यहाँ पे आई विल रिवर्ट बैक वगैरह वगैरह, I am on vacation, I will revert back after few days, लगे लाइक ऐसा कुछ भी आप लिखो और यहाँ पे सेव कर दो, राइट। एंड यहाँ पे भी है एक option, only send a response to people in my contacts, उनको ही भेजो जो मेरे कॉन्टैक्ट्स में है, मतलब जो ऑलरेडी सेव है, जिनके ईमेल्स मेरे कॉन्टैक्ट में ऐड है, उन्हीं को ये रिप्लाई जाएगा और नए वालों को नहीं जाएगा। लेकिन सबको जाना है तो मतलब सबको भेजना है तो सेव चेंजेस कर लो। यहाँ पे आपको लगता है सबको जाना चाहिए तो सेव चेंजेस। आप जैसे भी कोई ईमेल डाल देगा इसमें तो उसको ऑटो रिप्लाई चला जाएगा कि भाई मैं छुट्टी पे हूँ, इस इस पर्टिकुलर डेट पे मैं आऊँगा, और आप कुछ और भी उसमें डिटेल्स ऐड कर सकते, किसी का नंबर वगैरह भी दे सकते कॉन्टैक्ट के लिए अगर आप चाहते हैं तो। सी ऑल सेटिंग्स में जाकर आपको फिर से यहाँ पे आकर जैसे आप छुट्टी पे वापस आओगे तो यहाँ पे वैकेशन रिस्पॉन्डर आप टर्न ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे आइए और उसको बंद करने के लिए यहाँ पे वैकेशन रिस्पॉन्डर बंद कर दीजिए, राइट, सेव चेंजेस। तो इस तरह से आप ये वैकेशन रिस्पॉन्डर यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। सो, कैसे लगी दोस्तों आपको इस Gmail की ग्यारह टिप्स? ये दस ही हो गया, एक और ग्यारह टिप्स। तो ग्यारह टिप्स पसंद आए तो आपने ऑलरेडी लाइक किया होगा, शेयर किया होगा, कमेंट किया होगा। मेरे जितने भी चैनल है complete technology के अलावा डिस्क्रिप्शन में मैंने चैनल की लिंक दी है, वेबसाइट की लिंक दी है, सारे लिंक है, चेक कर लेना, राइट। और चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब करके रख लेना, बेल आइकॉन पे भी क्लिक करके रख लेना, ताकि नेक्स्ट मंडे को मैं जब वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अब हमने फ्रीक्वेंसी सेट किया है कि एवरी मंडे फाइव पी एम हम एक वीडियो आपके लिए लेके आएंगे, नया वीडियो complete technology चैनल पे मिलेगा, तो ये टाइम को आप याद रख लो। ओके, सो फिलहाल तो मिलता हूँ अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.